दोस्तो दोस्तो आज मैं आया हूँ हूं होंडा के सर्विस सेंटर पर जो अत्राई सर्विस सेंटर है और आज मैं कराऊंगा आपने होंडा एक्टिवा 5G की सर्विस तो मैंने इससे पहले जो सर्विस कराई थी जो बहार मिस्त्री होते हैं उनसे कराई थी और वो वीडियो काफी आपको पसंद आए थी यह है मेरी आक्टिवा 5G आप प्लीज वीडियो में बने रहे हैं एक स्टेप ऐस्टेप दिखाऊंगा और बताऊंगा कि किस तरह से यहा स्टेप भीडियो को यार लाइक कर दो शरू करते यहिं और बागी दिक्कत नहीं है बस इसको और है जब चालिस के उपर जाती है तो बाइवरेशन गाड़ी में ज्यादा रहता है क्योंकि सर्विस ज्यादा होगे तो यही प्रॉब्लम में बाकि अच्छे सर्विस करिए तो वीडियो बने रहे हैं यही स्टैप है मैंने जॉपकोड बनवा लिया है अब आग देखते हैं आग चेक करेंगे अच्छे साथ आप वीडियो बने रहे हैं और वीडियो को लाइक जड़ो कर दें क्योंकि आपके लाइक से मुझे बड़ा मोटिवेशन मिलता है तो मिस्स आप एयर फिल्टर वारा पोश्चन खोल रहे हैं जिस तरह से तो फ्रेंट्स यह हमारा एर फिल्टर खुल चुका है और कंडिशन जानते हैं मिस साथ कि से के इस समय कंडिशन कैसी हो रखी एयर फिल्टर की सर बता है क्या सब्सक्राइब कर आटें तो कुछ पार्ट्स वह हमें और इनल बता कर लोकल डाल देतें तो मिस्स आप ने तुरंस पकल लीए कि यह जो एयर फिल्टर था आपका यह लोकल था अब यह देखिए हाँ इसमें केमिकल होता है जो मट्टी को चौक कर देता है यह सुखा है इसको आप जाड़ेंगे तो धूल उनेगा और जिनल में और लोकल में फरक आप देख पा रहे हैं मैं से साब बता रहे हैं कि मिट्टी को चुपका देता है पाज़े हैं और यह मिट्टी को सूखा रगता ही देखिए यह फरा कैसा इसके कारण जाके सांस लेकर मट्टी पुच्च जाती है यह देखिए अगर यह वाला होता तो यह यहां के यहां चुका देता है on अब इंजन में पहुस्टी नहीं और जो जिस तरह से डिस्ट्ब करता एंजन वह नहीं कर पाता प्रेंट साथ मुझे बहुत इंपोर्टेंट बात पता जलिए तो गाईज आप भी चीज़ का ख्याल रखें अगर आप बाहर सर्विस कराते हैं तो ये एर फिल्टर का बहुत ध्यान रखें मुझे इतनी इंपोर्टेंट बात पता जलिए कि इसमें क्यामिकल लगा होता है दूल को कैमेकल चिपका लेता है जो कि इंजन में इस जगा इस पोर्शन में आपकी धूल नहीं जाती है और यह वाला जो लोकल वाला यह सूखा रहता और जो सूकी दूलती बहुत देसारी मुझे यहां पर देगी जिसकी वेसे धूल इंजन में भी जा सकती है और इंजन आपका कुछ ना कुछ प्रॉब्लम कर सकता है आपके स्कूटर में को इनों के दिक्कत दे सकता है भविश्य में अब हमारा जो आपके अपने नाम बता दीजे प्लीज मेरा नाम रमजानी है तो सर्विस तो होती रहेगी लेकिन मुझे कुछ इंपोर्टेंट टिप्स पूछने मुझे बताईए कि एक जो एक्टिव जो नया खरीता है उसकी बैटरी होती है वो कितना कितना साल तक चल जाती है लगवक द आपको मैं बताओं मेरी अभी बैटरी जो है इसमें मैंने 2017 में एक्टिव खरीदा था मेरी यह दोज़ा बाइच चल रहा है तो पांस साल होके बैटरी को तो यह कह सकते है कि मैंने जो यूस किया बैटरी का बहुत अच्छे से किया हुआ है किक मार करता हूं तो फ्रेंट् के सब्क्राइब करते हैं जहां किसंशा करणार के तो इससे में अदा मत्राइब किलेग कर देंगे प्लैंश चलेगी मैंना बिल्कु स्मूज चलेगी यही वाली कंडिशन यह वाली जो मेरे साथ प्रॉब्लम होती इसको दूर कर दिए मैंने आपको जॉब कार्ट में भी यही प्रॉब्लम बताए थी आपको तो इसमें यह रेकमाल मारेंगे इसको चीकना हो गया है इसको थोड़ा खुर्दरा करेंगे और बैल्ट ठीक है ना भी अभी बैल्ट कितना किलोमेटर पर पढ़ती है बता दीजे हमारी ओडियंस को दोस्तों मैंना हल्चीज की मेंटिनेंस रखता हूं तो मेरी गारी की जो यह बैल्ट है वो अभी अच्छी चल रही है तो वैसे मिस्टी साब बोल रहे हैं कि अभी बैल्ट की कंडिशन अच्छी तो पढ़ने की कोई ज़रूरत नहीं है फ्रेंट्स यह वाला पॉर्शन तो मिस्टी साब ने खोला हुआ है तो मैं आगे हमारी जो मीटर में एक लाइट नहीं जल रही है जो आपका मीटर कंसल होता है तो यहां पर एक शायद बल्व फ्यूज हो गया है कौन सा बल्व फ्यूज हो गया मिस्टर तो यह वाला बल् मेंने गाड़ी चला दी थी मिस्टर बताई काड़ी कंडिशन है चला दिया मगरा भी दम है और में अभी कम सब्सक्राइब तीन यह जल्दी करा दिया पर पर जाने के पाद ना थोड़ी घूट रही थी इस वह से शैद डस्ट की वह से घूट रही थी इस वह से मैंने प्रेंट्स मैं यह बता दूँ मेरे बराबर में भी एक्टिवा 5G टॉप मॉडल वाली सर्विस हो रही है देगे यह भाई लोग भी सर्विस के लिए लगे पड़े और उधर दुलाई वह भी आक्टिवा की चल रही है और यह चल रही है लीवो की पुछाई यानिकि इसक से ओंदी कराने के लिए अगर आप अलीगर से ब्लांग करते हैं तो आप यहां पसंतों ज Ой को निकल देखिए भी देखिए किصل दो निकली पर ये भार फेसलेटी नहीं मिल पाती है कंपनी में सर्विस कराने का यही फायदा होता है यह देखिए मैंने भी डिजन लिया कि आपकी बार जो सर्विस कराऊंगा मैं कंपनी में ही कराऊंगा और जो कि मुझे रिजल्ट काफी बहतर मिल रहा है आप भी इस चीज को देख पा रहे है यह देखिए पूरी तरह से धूली धूल हो गई है पूरे सर्विस एंटर में तो फ्रेंट्स यह नेक्स स्टेप है रेगमाल से इसकी घिसाई हो रही है कलश्यू बोलते है न उसको देखिए घिसाई हो रही है इस तरह से होती है बहुत हलकी हाथों से कर रहे है मिसी साब क्योंकि इससे दुश्मनी नहीं निकाल नहीं है इससे काम ओल लेना है अभी यह काई का पैड़ लेदर होता भी है यह है लकडी का बुरादा होता है देखिए इस तरह से घिस रहे हैं और यह कुछ आया है अभी इस प्रे ग्रीज जो कि इस पर लगेगा अच्छा यहां लगेगा मुझे नहीं है लेकिन मैं तब भी कोशिच कर रहा हूं आपको बताने की तो यह देखिए लोग ने इन्होंने घिस दिया है आप इसको यह फिट करेंगे इसको यहां फिट कर दिया है अब इसको भी घिसेंगे यह देखिए यह देखिए इनके हाथ पुरी दरज़े सैट हैं किती बड़ी दरीके सर्विस कर रहे हैं यार मज़ा आ रहा है सर्विस को देखते हुए भी और शूट करते हुए और आप लोग को भी जानकरी देते दोस्तों में एक चीज और बता दूं मुझे अभी 18,000 किलोमेटर मैंने गाड़ी चला लिए और मैंने अभी दा पिछले ब्रेक्शू पढ़वाई नहीं है तो मैं चेक करवा रहा हूं कि ब्रेक्शू पढ़ने के हालत में तो हैं या नहीं है मिसे आप तो कह रहे हैं पढ आने वाले ब्रेक्शू की आप वीडियो में बने रहे और इन्हों ने यह क्लेशू वाला पार्ट कस दिया है यह देखे एक कस रहे हैं यह जो और जहार वगर होते हैं उससे कस रहे हैं यह तैट कर दिए अपधी या स्लों वनना छूट ना जाए बढ़िया चलिया और यह जो भी है यह इस जगा लगा रहे है यह देखिए इससे क्या फायत होगा भया जो जश्ट थी न वह जश्ट खतम हो यह एक दम चिक नहीं लगता ना स्टाइट करते हैं जब अब यह एक दम तरी रहे हैं चलिए थैंक्यू भया अच्छी सर्विस करने के लिए बहुत-बहु करेंगे अच्छा जब जाकर यह जिन्दा कर दो बढ़िया कर दो यार मुझे पता नहीं था आप कर दीजिए इसको यह देखिया एर लग रही है और प्रुकु इसको बहुत अच्छी तरह के से अब लगा ट्रीट्मेंट किया जा रहा है हमारी स्कूटर का यह देखिये अ अरे फ्रेंट्स एक खर्चा और बढ़िया क्योंकि अगर पता चल जाता है क्या कमी है बताई यह पढ़ेंगे जिसकी वेज़ेंगे इसके बुष्वी डाल दीजिए पूरी तरह से वहिकल को तो फ्रेंट्स मैं शॉपिंग करके आऊ हूं मैं और इना पार्स दिखा दूं इसकी अंदर को चुटाएंगे तो इसमें होंडर चपू आएगा और यह है यह इसमें यह जो देखिए इसमें यह कैमिकल होता यह जो की दूर को चिपका लेता आपकी धूर को अंदर जानेंने लगा दियता यह देखिए अब यह एर फिल्टर का क्याप है इसको फिट कर रहे मिसिस अब साफ करके सफाई का विशेज ध्यान दिया जा रहा है स्कूटर की सर्विस करते हुए अब यह पोश्जान को रहा है हमारे ब्रेक शू का यह देखीं यह और इंड़ ब्रेक शू होते हैं जो की यह लगाएंगे लगा दीजे विए विडियो आपको ना मिल पाए तो मुझे पता नहीं है भी या नहीं भी है एक पार्ट आपको दिखा हूँ तो फ्रेंड्स वह आगे का मेरे बल्ब खराब हो गया था मीटर का वह मिसी साब डाल रहे हैं सर यह बल्ब वह कैसे जाता है खराब आप जो खड़ी गारी पर एक्सिलेटर मारते हैं तो उसको बेवर्टरी का बोल्डेज बढ़ता एक दम इसको उड़ा देता एक दम तो गाइस यह भी आपके लिए एक हिदायत है कि खड़ी गारी पर ज्यादा तेज एक्सिलेटर ना दे क्योंकि आपका जो यह वाला बल्ब होता है जो कि आपको विजिबल करता है रात में मीटर को यह खराब हो जाता है तो मैं टिप्स भी दे रहा हूं आपको गारी की सर टार डाल के निकाल रहे हैं यह खराब हो गया यह जो कि देखकर है वर्किंग वेल बहुत बड़ी अजर पीछे का बल्ब अब नेक्स स्टेप है हमारा मेरे नेक्ट स्टेप है वो जो कि बहुत малень ways तर्भास इंदर इंदर इंगे 148 तर सुसके अस चुकर है अब बत्षका इंदर कहा करो घुugen हो से अब इसका बहुत है जा है इक सब्सक्रत बहुँना अच्ट रायल कीदा मilly होता या इंदर अब हमारा नेक्स स्टेप है वो जो की बहुत इंपॉर्टेंट है इस पार प्लक का तो यह खोल रहे हैं और मिसी साब बताएंगे कि हमारी गाड़ी माइलेश कितना दे रही है और अगर इस पार प्लक खराब है तो मैं बोलूगा कि प्रीज इसको चेंजी कर दें क्योंकि मै तीस तीस का भी निले रहा हुगा यह जाओंगा बेदर करके बेजिए मेरे स्कूटर को फ्रेंट्स गाड़ी के अल्मोर्स सर्विस हो चुकी है अब यह जो इसका क्या कटा था आगे शुक्या बहुत कट रहे थे इसके जो बुष कट गयते वह खोल रहे हैं और वह पढ़ हो रहे हैं यह मैं दिखाओं और सच में मुझे ना आगे वारे हैंडिल में जटके से जटके लगते थे तो फेंट्स यह देगे यह होता है बुष यह एक तरफ से पदला एक तरफ से मोटा है तो यही पढ़ेगा इसके वाशल वगरा है यह पूरा सैट-अप है और इसके पढ़ेगा यह दिखिए निकाल के दिखाएंगे यह इस टाइब से होता है यह देखे यह निकला यह खराब हो गए तो यह पढ़ेंगे फ्रेंड्स तो कुछ इस टाइप से मिसिसाब ने बुश का सेट आप खोला यह होता है पूरा और यह पुराना यह है और नया यह है लिखे कितना फराग है और यह उन्होंने खुला यह भी बाडशल वगल आये पुरा सैट-प है मैं फिट होते हुए दिखाऊंगा किस तरह से फिट होता है यह देखिए बुश लगाने के लिए सबसे पहला स्टैप इसमें ग्रीसिंग करी जा रही है एक पोर्शन इसका यह है और एक पोर्शन यह पड़ा हुआ दोनों में ग्रीसिंग की जाएगी फिल लगेंगे इसके पहला स्टैप यह है इसका अभी देखिए इन्होंने बाश्र लगाया यह देखिए यह स्टैप से बाश्र लगाया और इसको एक हैमर की मदद से हतोड़े की मदद से ठोक रहे हलकी लाइट वेट से ताकि उस पर कोई प्रेशर ना पड़े और दूसरा बाश्र भी पीछे बाश्र से इसको पेवस करा रहे हैं इस प्सक्रारण में और फिर देखते हैं क्या लगाएंगे और यह एक छोटा सा वास्र और लगा दिया उन्होंने और पानी नदर जिसकी वेसे ना जाए यह दिखिये लॉक कैसे लॉकिंग वाला वाशल यह दिखिए इन्होंने यह तोड़े की मैंसे हलके लाइट वेट से कर रहे हैं ताकि तूट पूट ना हो और यह एक रॉट टाइप की चोटी सी यह नो ने अंदर डाल दिये जो की बूरी तरह से कट चुकी थी आप देखिए भी पड़ी हुई है इसको नो ने अंदर डाल दिया है यह बुश होते हैं और एक वार्चल ऊपर से यहां से लगा दिया है काफी नलब उन हो री टेखनी कल वाला काम है और यंग वार्चल कह सकते हैं इस सब्सक्राइब कर दिया और बाकी वह उधर कर रहे हैं और बहुत अच्छे से कर रहे हैं और बहुत अच्छे से जाने मेरा रिव्यू जरू सुनिएगा कि मुझे मला चलाने मेरा एक्टिवा मुझे कैसा लग रहा है तो वीडियो मेल अभी थोड़ी सी और रहे हैं और लाइक कर देना और जो लोग मिस्टर आटो पर हैं यूटूब चैनल पर तो प्लीज इसको सब्सक्राइब करते हैं क् कि इस टाइब के मैं वीडियो बनाते रहता हूं आपकी जानकरी वाली फ्रेंट्स सबसे लास्ट और फाइनल स्टैप इस समय आर्ट पियम सैट हो रहे हैं स्कूटर के और बहुत ध्यान से मिस्टर आप इसका आर्पियम सैट कर रहे हैं क्योंकि इसमें कानों की और नजरो की दोनों की जरूरत होती है और देखिए किस तरह से बहुत मलब ध्यान से कर रहे हैं मैंने बता दिया अच्छे से करना तो यह भी बहुत अच्छे से किया जा रहा है तो फ्रेंट्स कुछ इस टाइप सी यह मेरा बिल है आप देख सकते हैं इंजन ओयल जो है इसका 290 रु सब्सक्राइब गाड़ी सर्विस होने के बाद कैसी चलती है तो फ्रेंट्स मेरे यह एक्टिवा 5G स्कूटर की सर्विस हो चुकी है और मैंने चला कर देख देख भी लिया है सच में यह जब देखेंगे लेकिन आप अगर मेरे पुरानी वीडियो भी देखेंगे सर्विस अगली वीडियो में दो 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 नहुशकार बाबाए